हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे हमारा पर्यावरण पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह का लेक्चर थर्ड, जिसमें आज का हमारा टॉपिक है धान के खेत का पारिस्थितिक तंत्र, ecosystem of a rice farm. धान के खेत का पारिस्थितिक तंत्र, ecosystem of a rice farm. हम जानते हैं कि अधिकतर खाद्य श्रृंखला पौधे से ही शुरू होती है। ओके, तो आई होप आप लोगों को पता होगा कि जो जितना भी खाद्य श्रृंखला या फिर जो खाद्य जाल होता है वो किससे शुरू होता है, पौधे से ही शुरू होता है। क्यों, इसका कारण क्यों? क्योंकि जो पेड़ पौधे होते हैं वह स्वपोषी होते हैं। स्वपोषी अर्थात वह अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, वह किसी दूसरे जीव पर डिपेंड या फिर दूसरे जीव पर निर्भर नहीं होता, जिसके कारण क्या है वह अपना भोजन स्वयं बनाता है। इस कारण से पूरे विश्व में क्या है, जितने भी खाद्य श्रृंखला या जितने भी खाद्य जाल होता है वह अधिकतर पेड़ पौधे से ही शुरू होते हैं। ओके, तो चलिए ये तो पता चल गया कि जो खाद्य श्रृंखला या खाद्य जाल होता है वह पेड़ पौधे से ही शुरू होता है, लेकिन आखिर जो पेड़ पौधे होता है वह अपना भोजन कैसे बनाते होंगे? ओके, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। पौधे प्रकाश संश्लेषण के द्वारा सौर ऊर्जा को भोजन के रूप में रासायनिक ऊर्जा में बदल सकते हैं। ओके, तो जो पेड़ पौधे होता है अपना भोजन कैसे बनाता है, वह प्रकाश संश्लेषण के द्वारा। तो जो पेड़ पौधे होते हैं प्रकाश संश्लेषण के द्वारा क्या है, सौर ऊर्जा अर्थात सूर्य की ऊर्जा को क्या है भोजन के रूप में रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। ओके, तो जिसके कारण वह अपना भोजन का निर्माण स्वयं करते हैं। ओके, तो चलिए प्रकाश संश्लेषण के बारे में जान लेते हैं कि जो प्रकाश संश्लेषण होता है वह क्या होता है। तो प्रकाश संश्लेषण क्या होता है, तो हरे पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड, जल एवं पर्णहरित के द्वारा सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ग्लूकोज का निर्माण करती है तथा ऑक्सीजन मुक्त करते हैं। इस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। ओके, तो जो प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया होता है उसको इंग्लिश में फोटोसिंथेसिस कहा जाता है। ओके, तो प्रकाश संश्लेषण क्या है, तो हरे पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड, जल एवं पर्णहरित के द्वारा सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ग्लूकोज का निर्माण करती है तथा ऑक्सीजन मुक्त करता है। इस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस कहते हैं। तो चलिए इसका जो किस प्रकार से इसका प्रक्रिया होता है इसको समझते हैं। Six C O two plus twelve H two O पर्णहरित सूर्य प्रकाश, ये क्या बनाता है, C six H twelve O six, ये किसका फार्मूला है, ग्लूकोज का है, and six O two Plus six H two O. Okay, तो चलिए इस प्रक्रिया के द्वारा क्या है, इसके जो डेफिनेशन है उसको समझने का प्रयास करते हैं। तो क्या है, जो हरे पेड़ पौधे होते हैं वो क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल एवं पर्णहरित। पर्णहरित को याद रखिएगा, जो पर्णहरित होता है उसको क्लोरोफिल कहते हैं। तो आप लोग इसमें कंफ्यूज नहीं होना कि जो पर्णहरित या क्लोरोफिल है वो अलग अलग है, तो दोनों सेम ही है। पर्णहरित को क्या है, क्लोरोफिल के नाम से जाना जाता है। तो क्या होता है, हरे पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल एवं पर्णहरित के द्वारा सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ग्लूकोज एवं ग्लूकोज का निर्माण करते हैं एवं ऑक्सीजन, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं सिक्स ओ टू ये क्या है, ऑक्सीजन है। तो ऑक्सीजन क्या करता है, मुक्त करते हैं। इस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण के नाम से जाना जाता है। ओके, तो आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। ओके, तो आई होप आप लोगों को समझ आया होगा कि जो हरे पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड, जल एवं पर्णहरित के द्वारा सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में ग्लूकोज का निर्माण करती है तथा ऑक्सीजन मुक्त करते हैं। इस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस के नाम से जाना जाता है। ओके, तो आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसलिए पौधे को उत्पादक या producer कहा जाता है। ओके, तो यहाँ पर एक टर्म और आया कि क्या है, producer अर्थात उत्पादक। तो पेड़ पौधे के उत्पादक क्यों कहा जाता है? तो पेड़ पौधों के उत्पादक इसलिए कहा जाता है क्योंकि वह किसी भी अन्य जीव पर डिपेंड और फिर निर्भर नहीं होता, वह अपने भोजन स्वयं बनाता है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा। इसके कारण जो पौधे को उत्पादक कहा जाता है। ओके, अध्याय जैविक क्रिया भाग एक में आप इसके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। ओके, तो जैविक क्रिया भाग एक है उसके बारे में भी आप क्या है डिटेल से पढ़ेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। एक खाद्य श्रृंखला में उत्पादक को छोड़कर सभी जीव Upbhokta या consumer है। ओके, तो जैसे कि कोई भी खाद्य श्रृंखला में है उसमें क्या है, उत्पादक को छोड़कर जो जितना भी आता है वो क्या कहलाता है, Upbhokta या consumer कहलाता है। तो चलिए इसको समझने का प्रयास करते हैं कि जो producer और consumer क्या होता है। ओके, तो उत्पादक, तो उत्पादक का अर्थात क्या होता है, जो उत्पाद करता है। ओके, तो चलिए जैसे कि मैं आप लोगों को कुछ खाद्य श्रृंखला के द्वारा समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। जैसे कि घास, घास को कौन खाता है, छोटे कीड़े मकोड़े। चलिए छोटे कीड़े मकोड़े लिख देते हैं। छोटे मकोड़े कीड़े मकोड़े को कौन खाता है, वो हो गया मेढक। मेढक को कौन खाता है, इसको नीचे में लिख रहा हूँ, उसको कौन खाता है, सर्प। और सर्प अर्थात सांप। ओके, और सर्प को कौन खाता है, चील। तो जैसे आप लोग देख सकते हैं ये सभी क्या है, खाद्य श्रृंखला। घास को कौन खाता है, छोटे कीड़े मकोड़े, कीड़े मकोड़े को कौन, कौन खाता है, मेढक। और मेढक को कौन खाता है, सर्प। और सर्प को कौन खाता है, चील। ओके, तो producer, तो इसमें producer कौन है? तो producer इसमें जो भोजन का जो प्रोड्यूस करता है, okay, P R O D U C E R producer. तो producer में क्या है? प्रोड्यूस याद रखना, P R O D U C E अर्थात producer अर्थात निर्माण करना। ओके, तो जो भोजन का अपना, ओके, तो जो ऐसे जीव जो अपना भोजन का निर्माण स्वयं करता है उसको क्या कहते हैं? producer. अर्थात उत्पादक से भी याद रख सकते हैं, जो उत्पाद करता है अर्थात जो क्या है अपने भोजन का निर्माण करता है उसको उत्पादक कहते हैं। और जो कंज्यूम करता है अर्थात क्या करता है? खपत करता है, अर्थात Upbhokta किसे कहता है? जो उपभोग करता है उसी को क्या कहता है? Upbhokta किसे कहते हैं? मीन Upbhokta कहते हैं। तो जैसे कि हम लोग देख सकते हैं इसमें जो producer है जो प्रोड्यूस करता है अर्थात जो अपना भोजन का निर्माण स्वयं करता है वो कौन है? घास है। और जितने भी जीव है जैसे कि कीड़े मकोड़े हो गए, मेढक हो गए, सर्प हो गए, चिली, सभी क्या है? Upbhokta है, क्योंकि ये क्या है? दूसरे जीव पर निर्भर रहता है। किसी धान के खेत में प्रमुख उत्पादन धान के पौधे ही है। ओके, तो यदि धान के खेत में देखा जाए तो उसमें उत्पादक कौन है? धान के पौधे हैं। कई प्रकार के जीव धान के खेत में पनपता है, जिनमें से कई खेत की मिट्टी में तो कई खेत में भरे पानी में। ओके, तो जो धान की पौधे या फिर जो धान के खेत में होता है क्या बहुत सारे क्या है जीव पनपता है, जो कि क्या है कुछ पानी में पनपता है और कुछ धान के मिट्टी में पनपता है। ओके, कई धान के पौधे पर ही पनपता है। ओके, तो कई जीव ऐसे होता है जो धान के पौधे पर ही पनपता है, जैसे कि जिसके कारण जो किसान लोग होते हैं क्या है समय समय पर क्या है पेस्टिसाइड या फिर जो उर्वरक का छिड़काव करते हैं। ओके, ताकि वो जो जीव होता है वह क्या है पेड़ पौधों या फिर जो धान के पौधों को नुकसान ना पहुंचाए। तो कई समय समय पर खेत में आते जाते रहते हैं और कई जीव ऐसे भी होता है जो समय समय पर आते जाते रहते हैं। हमें यहाँ एक पूरा पारिस्थितिक तंत्र नजर आता है। तो इस प्रकार से क्या है वहाँ पर क्या है पूरा पारिस्थितिक तंत्र अर्थात जैविक और अजैविक घटकों के बीच मध्य क्या होता है अंदर संबंध होता है। आइए इसका अध्ययन करने का प्रयास करते हैं। ओके, तो चलिए इसका अध्ययन करने का हम लोग प्रयास करते हैं। आपने धान का खेत देखा होगा। ओके, तो आई होप आप सभी लोगों ने क्या है धान का खेत देखे होंगे। अपने अनुभव व चित्र तीन को देखकर बताया कि धान के खेत में कौन कौन से अजैविक घटक है। ओके, तो जैसे कि चित्र तीन में दिखाया गया धान का खेत। ओके, तो धान के खेत में जैविक और अजैविक घटक, तो चलिए जानते हैं कि जैविक घटक क्या होता है, जो जितने भी जीवित घटक है वो सभी क्या कहता है जैविक घटक कहलाता है, और जो निर्जीव होता है वो क्या कहलाता है अजैविक घटक कहलाता है। तो जैसे कि धान के खेत में क्या देख सकते हैं अजैविक घटक, जैसे कि मिट्टी हो गया, पानी हो गया, हवा हो गया, मौसम हो गया, मौसम अर्थात वेदर। ओके, तो इस प्रकार से क्या है सभी अजैविक घटक है। और जैसे कि हम लोग चित्र तीन में देख सकते हैं इसमें जैविक घटक है वो है मनुष्य है, बैल है और धान के पौधे।
धान की खेत की खाद्य जाल का एक उदाहरण चित्र चार में दिया गया है। अपने साथियों से चर्चा करके लिखें कि अजैविक घटकों पर जीवों की क्या कोई निर्भरता है, कैसे। ओके, तो जैसे कि आप लोग चित्र चार में देख सकते हैं, यहाँ पर तीन लिखा गया है और ये चार है। ओके, तो यहाँ पर चित्र चार में क्या है, बहुत सारे यहाँ पर क्या है, खाद्य जाल को प्रदर्शित कर रहा है। ओके, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें बहुत सारे जो है क्या है, आपस में खाद्य श्रृंखला एवं खाद्य जाल के जुड़े हुए हैं। तो इसमें क्वेश्चन है कि जो अपने साथियों से चर्चा करके लिखे कि अजैविक घटकों पर जीवों की क्या कोई निर्भरता है, कैसे। तो अजैविक घटक कौन होता है, जो निर्जीव होता है, अर्थात अजैविक घटकों को क्या है, जीवों अपने कोई भी जीव है उस पर बहुत ही महत्वपूर्ण निर्भरता होता है। कैसे, मान लीजिए पानी हो गया, यदि पानी नहीं होगा तो कोई जीव, कोई जीव जीवित रह सकता है क्या, नहीं। ठीक इसी प्रकार हवा भी, हवा भी, हवा के बिना कोई भी रह सकता है क्या, नहीं। ठीक इसी प्रकार क्या है, जितने भी जैविक घटक होता है वह जीवों को जीवन की जीने के लिए क्या है, बहुत ही आवश्यक होता है। ओके, अर्थात इसलिए क्या है, जैविक एवं अजैविक घटकों के मध्य अंतर संबंध का होना बहुत ही आवश्यक है किसी भी जैविक घटक के लिए। धान की खेत के खाद्य जाल का एक उदाहरण चित्र चार में दिया गया है। अपने साथियों से चर्चा करके लिखें कि अजैविक घटकों पर जीवों की क्या कोई निर्भरता है, कैसे। ओके, तो जैसे कि हम लोग चित्र चार में देख सकते हैं, यहाँ पर चित्र तीन दिखाया गया, ये चित्र चार है। ओके, तो यहाँ पर खाद्य जाल को प्रदर्शित किया गया है। तो आप लोग देख सकते हैं कि जो जितने भी यहाँ पर जीव हैं वो क्या है, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ओके, तो अजैविक घटकों पर जीवों की क्या कोई निर्भरता है, कैसे। ओके, तो हाँ, अजैविक घटकों पर जीवों की निर्भरता है, कैसे, तो चलिए इसको समझते हैं। जैसे कि पेड़ हो गया, आई मीन जैसे कि हवा हो गया, पानी हो गया, मिट्टी हो गया, वातावरण, ये सभी क्या है, ये सभी क्या है, अजैविक घटक है। किंतु मान ली जाए यदि पानी नहीं होगा तो कोई भी जीव जीवित रह सकता है क्या, नहीं। ठीक इसी प्रकार हवा नहीं होगा तो आई मीन कोई भी जीव जी सकता है क्या, नहीं। अर्थात ये अजैविक घटक क्या है, हमारे लिए बहुत ही आवश्यक होता है। इस प्रकार से क्या है, अजैविक घटक क्या है, जीवों के लिए क्या है, जीवन जीने के लिए बहुत ही आवश्यक होता है। इस प्रकार से अजैविक घटकों एवं जैविक घटकों में अंतर संबंध का होना बहुत ही आवश्यकता होता है। ओके, इस खाद्य जाल में कौन कौन सी खाद्य श्रृंखला है, कोई पांच छांट कर लिखे। ओके, तो आप लोग देख सकते हैं खाद्य जाल में क्या है, बहुत सारे खाद्य श्रृंखला दिखाया गया है। तो चलिए इसमें कोई पांच क्या है छांट कर लिखते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं पेड़ के पौधे, आई मीन धान के पौधे। धान के पौधे को कौन खाता है, शाकाहारी कीट। शाकाहारी कीट को मांसाहारी कीट, मांसाहारी कीट को मेढक, और मेढक को कौन खाता है, सांप। ओके, और दूसरा है पेड़ के पौधे। पेड़ के पौधे को कौन खाता है, शाकाहारी कीट। शाकाहारी कीट को क्या खाता है, मकड़ी। मकड़ी को कीटभक्षी पक्षी, कीटभक्षी पक्षी को उल्लू। ओके, धान के पौधे को और कौन खाता है, तो चलिए अब समझते हैं। जैसे कि धान के पौधे को कौन खाता है, छोटे कीड़े मकोड़े खाता है। इसको कौन खाता है, मछली। मछली को मनुष्य। ठीक इसी प्रकार क्या है, धान के पौधे को कौन खाता है, खरगोश। खरगोश को कौन खाता है, मनुष्य। ओके, और धान के पौधे, धान के पौधे को कौन खाता है? चूहा चूहा को कौन खाता है? लोमड़ी। अर्थात ये क्या है, आप लोग देख सकते हैं इसमें बहुत सारे खाद्य श्रृंखला है जो आपस में मिलकर खाद्य जाल का निर्माण कर रहा है। ओके, तो आप लोग जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर जितने भी जो खाद्य श्रृंखला है, फिर जो खाद्य जाल है किससे शुरू हुआ है, किससे प्रारंभ हुआ है, तो वह है धान के पौधे। तो ठीक इसी प्रकार पूरे विश्व में जितने भी खाद्य श्रृंखला है, खाद्य जाल का जो, जो शुरुआत होता है वो किससे होता है? पेड़ और पौधों से। ओके, चित्र तीन में दी गई एक खाद्य श्रृंखला का विस्तृत अध्ययन करके जब 0.1 हेक्टेयर 1000 मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल में जीवों की संख्या का पता लगाया गया तो उनके बीच का संबंध कुछ इस प्रकार मिला। ओके, तो जो खाद्य श्रृंखला है क्या है उसका विस्तृत अध्ययन करके जब 0.1 हेक्टेयर अर्थात 1000 मीटर स्क्वायर में क्या है क्षेत्रफल में जीवों की संख्या का पता लगाया, अर्थात जीवों में कितने कितने मात्रा में अर्थात कितने कितने जीवों की संख्या क्या है किस प्रकार से आपस में संबंधित है, इसके के बारे में अध्ययन किया गया। जैसे कि यहाँ पर दिया गया है इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, अर्थात एक लाख धान के पौधे पर कितना है थाउजेंड चूहे, एक हजार चूहे, एक हजार चूहे पर पचास सांप और पचास सांप पर पाँच पाँच। ओके, इस उदाहरण के आधार पर साथियों से चर्चा करें और लिखें कि उपरोक्त खाद्य श्रृंखला में कौन कौन से जीव Upbhokta है। तो Upbhokta को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, इसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया था, consumer करता है, आई मीन consumer कहता है। ओके, और जो Upbhokta क्या करता है वह उपभोग करता है अर्थात कंज्यूम करते हैं। तो यहाँ पर जो Upbhokta कौन है वह बाज है, सांप है, चूहे। क्या हो, क्यों? क्योंकि ये एक दूसरे पर निर्भर रहता है। अर्थात बाज है वह सांप पर निर्भर है, सांप क्या है चूहे पर निर्भर होता है, और चूहे किस पर? धान के पौधे पर निर्भर है। अर्थात चूहे, सांप और बाज ये तीनों क्या है Upbhokta है। ओके, और जो producer, जो उत्पादक, यहाँ पर उत्पादक कौन है वह है धान के पौधे, अर्थात ये धान के पौधे क्या है अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। ओके, एक चूहा कितने धान के पौधे पर निर्भर है? ओके, तो चलिए इसको कैलकुलेट करते हैं कि जो एक चूहा होता है कितने धान के पौधे पर निर्भर होता है। तो चलिए यहाँ पर कितना है, एक लाख धान के पौधे दिया गया है, तो चलिए लिखते हैं, ये हो गया एक लाख धान के पौधे और यहाँ पर एक हज़ार क्या है चूहे। तो चलिए इसको कैलकुलेट करते हैं, तो जीरो जीरो आपस में कैंसिल कर देते हैं। तो इससे हमको पता चलता है कि जो एक धान के पौधे होता है वो किस पे सौ, आई मीन एक जो चूहा होता है वह सौ धान के पौधे पर निर्भर रहता है। ओके, एक बाज कितने सांप पर निर्भर है? तो चलिए ठीक इसी प्रकार बाज के लिए कैलकुलेट करता है, तो फिफ्टी डिवाइडेड फाइव इक्वल, अर्थात जो एक बाज होता है वह कितने दस बाज पर निर्भर करता है। ओके, यदि चूहों को खत्म कर दिया जाए तो इसका प्रभाव धान के पौधे पर, सांप और बाज पर किस प्रकार पड़ेगा? ओके, तो मान लीजिए जाए यहाँ पर जो चूहा है उसको क्या है, खत्म कर दिया जाए, अर्थात यहाँ पर चूहा नहीं है, तो इस पर क्या है, किस प्रकार से प्रभाव पड़ेगा? ओके, तो इस पर यह प्रभाव पड़ेगा कि जो चूहे का जगह क्या है, कोई अन्य जीव ले लेगा। ओके, क्योंकि सांप तो डायरेक्ट धान के पौधे को नहीं खाता, ना ही बाज है वह धान के पौधों को खाता है। ओके, तो इस प्रकार से जो चूहे का जगह क्या है, कोई अन्य जीव ले लेगा। ओके, तो इस प्रकार से ये जो प्रक्रिया है वह आगे चलता रहेगा। उपरोक्त सवाल का उत्तर खाद्य जाल को ध्यान में रखकर देने का प्रयास किया जाए तो चूहे के खत्म होने का प्रभाव गिलहरी या शाकाहारी कीटों पर किस प्रकार बढ़ेगा? ओके, तो मान लीजिए यहाँ पर क्या है, चूहे नहीं है, तो यहाँ पर क्या है, जैसे कि गिलहरी हो गई या फिर जो शाकाहारी कीट वह किस प्रकार पड़ेगा। तो मान लीजिए यहाँ पर चूहे नहीं है तो यहाँ पर क्या है, जो शाकाहारी कीट या गिलहरी या फिर शाकाहारी कीट ले ले तो क्या है, गिलहरी के लिए क्या है, बहुत सारे रिसोर्सेज हो जाएगा, क्या है, बहुत सारे धान के पौधे हो जाएगा, जिसके कारण क्या है, बहुत सारे जीव इस पर क्या होगा, डिपेंडेंट होता जाएगा। जैसे कि यहाँ पर सांप डिपेंड हो जाएगा, अर्थात क्या है, जो दूसरे जीव है उसकी संख्या में क्या होगा, कमी होने लगेगी। ओके, ठीक इसी प्रकार शाकाहारी कीटों में भी क्या है, जो अदर जो अदर जीव है जैसे कि सांप हो गया या बाज, उसकी की संख्या में क्या होगा, कमी होता जाएगा। ओके, किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में जैव विविधता इतनी अधिक होती है कि खाने व खाए जाने के संबंध खाद्य श्रृंखला से नहीं बल्कि खाद्य जाल से पता लगाया जा सकता है। ओके, तो पारिस्थितिक तंत्र में क्या है, बहुत सारे जीव क्या होता है, आपस में जुड़े होता है, अर्थात जीव में क्या होता है, विविधता अर्थात विभिन्नता होता है। तो इतनी विभिन्नता होता है कि खाने में खाए जाने के संबंध को क्या है, खाद्य श्रृंखला से नहीं बल्कि खाद्य जाल से भी क्या है, बताया जा सकता है, अर्थात खाद्य जाल से भी उसका अनुमान लगाया जा सकता है। खाद्य श्रृंखला एवं खाद्य जाल में हम देखते हैं कि कुछ जीव पूर्ण रूप से पौधे पर तो कुछ अन्य जीवों पर निर्भर है, अर्थात हमें पोषण के अलग अलग स्तर नजर आते हैं। ओके, तो जैसे कि हम लोग देखते हैं कि कुछ जो क्या होता है डायरेक्ट पौधे पर निर्भर रहता है और कुछ क्या होता है इनडायरेक्ट रूप से निर्भर रहता है। जैसे कि यहाँ पर चूहे हैं, तो चूहे क्या है डायरेक्ट पौधे पर निर्भर रहता है, किंतु जो सांप और बाज होता है वह इनडायरेक्ट रूप से पौधे पर निर्भर होता है। अर्थात जो सांप और बाज है डायरेक्ट क्या है धान के पौधे को नहीं खाता, किसको ऊपर डिपेंडेंट रहता है वह चूहे। ओके, चूहे किस पर डिपेंडेंट रहता है? सांप। और सांप किस पर निर्भर रहता है, आई मीन सांप को कौन खाता है? बाज। अर्थात अर्थात ये एक दूसरे से क्या है अंतर संबंधित होते हैं। ओके, तो इस प्रकार से क्या है पोषण की क्या है अलग अलग स्तर नजर आते हैं। ओके, तो आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।